देकि बिहार के सीतामाणी में रविवार को रुपेश नाम की युवक की भीर ने लाठी डंडो से पीट-पीट कर हत्या कर दे थी मॉब लिंचिंग की वज़े बताई जा रहे हैं कि रुपेश की बाइक पिकप वान से सट गई थी, तक्रा गई थी लेकिन हमारे समवादाता प्रकाश कुमार ने सीतामणी जाकर जब परताल की तो पता चला कि मॉब लिंचिंग के पीछे दरसल अवैद शराब तसकरी का विरोध बड़ी वज़े हो सकता है रुपेश की घरवालों का रोरो कर बुरा हाल है, उसके पिता और रिष्टेदार खुले आम क्या रहे हैं कि पिकप वैन में शराब भरी हुई थी और इसी चक्कर में स्थानिये शराब माफिया ने घीर का सहारा लेकर रुपेश को मार डाला विहार में शराब पर पाबंदी है, ऐसे में रुपेश का परिवार और स्थानिये लोग खुले आम शराब तसकरी का जो आरोप लगा रहे हैं, उससे सुशासन बाबु नितिश कुमार के दावों पर बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है तो मॉब लिंचिंग का शिकार रुपेश की पिता का साफ साफ कहना है कि उनके बेचे को स्थानी शराब माफिया ने मार डाला तो जो लोग वहां के थे वो लोग नहीं पहचानते थे किसी को इस लड़के को यहां से तसर मेरे अखेले गया है कि अधर से सब्जी पकर के तुमाना यह हो सकता है तो क्या शराब के अवैद तसकरी की वज़े से हुई सी तामडी मॉब लिंचिंग क्या बिहार में नेपाल से खुले आम शराब तसकरी हो रही है क्या इस गोरक धंदे में नितीश का प्रशासन शामल है जब यह तमाम सवाल हमारे संबादाता प्रकाश कुमार ने सीता मडी के स्थान ये लोगों से पूछे तो सभी का जवाब हां में मिला दिखाते हैं आपको मौके से प्रकाश कुमार की रिपोर्ट रुपेश के गाउं में मातम शाया हुआ है लोग हैरान है परिशान है पूछ रहे हैं कि आखिर ये घटना कैसे घटी क्या आप लोग मानते हैं कि इस इलाके में आप लोग मानते हैं कि इस इलाके में आप शराब की जो शराब अवायद शराब का धंदा वो चल रहा है और अगर अगर ऐसा नहीं रहता तो सुभे पांच सारे पांच की घटना है और पांच किलोमेटर दस किलोमेटर के चोगिर्दी में सारे थाना है और अगर ऐसा नहीं रहता है तो वहां पर थाना क्यों नहीं आया और अपने चाब में कोई भी चाहता है कि हम निकल जाए और ऐसा ही उसने किया जो पीकप बेंड ड्राइबर था उसका वहां पर ससुराल है और चिलाया और जैसे ही इसको माने कि गिराया मार करने लगा तो अपने मिसन पर सफल रहा और पीकप लेकर निकल गया और साइड लगा दिया यही बात है तो यह शराब का धंदा कैसे चलता है और जो उसका एंटी में जाएगा उसको मार देता है